Hello everyone, welcome to Success Classes. I am Gaurav Soni और आप सभी के सामने आज एक इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ। और ये इंपॉर्टेंट वीडियो मैं बना रहा हूँ हमारे एक सब्सक्राइबर की डिमांड पे। और हमारे एक सब्सक्राइबर हैं डॉक्टर राघव सेठी, जिनको अभी अभी डॉक्टरल डिग्री अवार्ड हुई है। तो सबसे पहले उनको हमारी तरफ से, Success Classes की तरफ से बहुत बहुत बधाई। और उनकी एक क्वेरी थी जो उन्होंने मुझे सेंड की थी और उन्होंने ये मुझे बताया था कि वो आगे जा कर के अपना करियर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में बनाना चाहते हैं और आगे जा कर के रिसर्च परस्यू करना चाहते हैं। तो उन्होंने मुझे बोला कि सर एक वीडियो बनाइए पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप के ऊपर और साथ ही साथ बताइए कि कौन-कौन सी डॉक्टरल फेलोशिप्स अवेलेबल होती हैं, उनका क्या क्राइटेरिया रहता है, क्या उनकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस रहती हैं, what what will be the you know entire selection process and all. तो उनके डिमांड पे मैं ये वीडियो आप लोग के लिए लेके आया हूँ और ये बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इनफैक्ट मुझे भी इसके बारे में नहीं पता था। उनके उन्होंने मुझे कहा तो मैंने सर्च आउट किया तो मुझे पता चला कि PhD के ऊपर भी एक डिग्री होती है और आप अगर आगे जा कर के अपना करियर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, तो आपको पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप मिल सकती है जिसमें आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी अलग-अलग। तो मैं आपको बताऊंगा भी कौन-कौन सी फाइनेंशियल असिस्टेंस आपको मिल सकती है, किस तरीके से, और पूरी प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ with the help of this video. So before that I would like you to subscribe my YouTube channel Success Classes and hit the bell icon for latest updates. आप हमारी website research P H D dot in पर भी रेगुलर बेसिस पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे हम जो पोस्ट हमारे रहते हैं इसमें हम कुछ ना कुछ you know नई जो PhD admission notifications होती हैं या फिर कोई वैकेंसीज आई होती हैं असिस्टेंट प्रोफेसर्स वगैरह की, तो वो अपडेट करते रहते हैं। साथ ही साथ डेली क्विजेज आते हैं, आप उसको दे सकते हैं, जिससे आपकी नॉलेज जो है वो एक तरीके से एनहेंस हो सकती है। आपको जितने भी क्विजेज़, आपको अगर पिछले क्विजेज़ भी देखने हैं तो क्विज सेक्शन में आपको वो मिल जाएंगे। इस सेक्शन में आपको वो सारे के सारे क्विजेज़ मिल जाएंगे। लर्निंग में आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगी और वीडियो चैनल में आपको जितने भी मोस्ट पॉपुलर वीडियोज़ हैं उनका आपको जो लिंक मिल जाएगा स्ट्रेट टू दी यूट्यूब. इसके बाद हम लोग फेसबुक में भी हैं, आप फेसबुक में भी हमें फॉलो कर सकते हैं और साथ ही साथ Telegram Channel पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। चलिए आ जाते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या PhD के बाद भी कोई क्वालिफिकेशन होती है, क्या PhD के बाद भी किसी प्रकार की, PhD के दौरान तो हम लोग को JRF मिलता है, हमें यूनिवर्सिटी से कई प्रकार की you know scholarships मिलती हैं, फेलोशिप्स मिलती हैं, तो क्या PhD के बाद भी किसी प्रकार की फेलोशिप मिल सकती है? तो मैं आपको बता दूँ, जी हाँ, आपको PhD के बाद PDF post doctoral fellowship मिल सकती है। और जब आगे जा कर के आप अपना करियर जो है वो असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर या प्रोफेसर में नहीं बनाना चाहते हैं, you want to you know you know pursue your career in the research and development area, then in that case you will get this fellowship, that is post doctoral fellowship. तो इसका क्या रहता है क्राइटेरिया, पहले मैं क्राइटेरिया बता देता हूँ। ये you know आप कह सकते हो स्टैंडर्ड क्राइटेरिया है कि कौन कौन एलिजिबल होता है। सबसे पहले तो एलिजिबिलिटी हमें देखनी पड़ेगी, क्योंकि एलिजिबिलिटी अगर आप उसके अंदर एलिजिबल होगे तभी आपको आगे जा करके उसकी फेलोशिप मिलेगी। तो फर्स्ट कंडीशन इसकी ये है कि जो कैंडिडेट है उनका PhD कंप्लीट होनी चाहिए, उनकी डॉक्टरल डिग्री उनको, उनके पास होनी चाहिए, उनके नाम के आगे डॉक्टर लगा होना चाहिए और फाइव ईयर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब जैसे कि उनको 2015 में सपोज़ आपको डॉक्टर डिग्री मिली है और सपोज़ आप चाहते हो कि आप 2021 में आपको जो है अपना you know post doctor fellowship के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो आप नहीं कर पाओगे because ये फाइव ईयर्स से एक्सीड कर गए। मान लीजिए फर्स्ट जैन की मैं बात कर रहा हूँ तो फर्स्ट जैन 2015 में आपको डॉक्टर डिग्री मिली और फर्स्ट जैन 2020 में आपके फाइव इयर्स एक्सीड हो गए तो आप इस पर्टिकुलर फेलोशिप के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। मतलब there should not be a gap of more than you know five years in order to get this fellowship ठीक है तो ये मैं रब कर देता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट कंडीशन मैं बताता हूँ आपको। नेक्स्ट कंडीशन है कि जो भी हाँ जो भी कैंडिडेट है उनका मिनिमम 55 परसेंट होना चाहिए यूजी लेवल पे और 60 परसेंट होना चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे, ठीक है। और अगर सपोज़ आपने काफ़ी सारे रिसर्च पब्लिकेशंस किए लिखे हुए हैं, आपने कोई बुक लिखी है या आपने रिसर्च पेपर्स लिखे हैं या आपने पॉलिसी पेपर्स लिखे हैं, तो फाइव परसेंट की आपको और रिलैक्सेशन मिल सकती है। मतलब सिक्सटी से फिफ्टी फाइव हो सकता है और फिफ्टी फाइव से फिफ्टी हो सकता है अगर आपका substantial number of research publications आपके पास हैं तो ये कंडीशन यहाँ पे लगाई हुई है। तो पहली चीज़ कि पाँच साल से ज़्यादा अंतराल नहीं होना चाहिए आपके PhD कंप्लीट होने से लेकर के आप जब अप्लाई कर रहे हो तब तक, और 55 परसेंट होने चाहिए अंडर ग्रेजुएट में और 60 परसेंट होने चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट में। 5 परसेंट आपको रिलैक्सेशन मिलेगा अगर आपने substantial number of research publications लिखी हैं तो। थर्ड कंडीशन ये है कि आपकी जो एज है ये 42 ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए as on first June of the year of application. जब भी आप एप्लीकेशन फिल कर रहे हो फर्स्ट जून से आपको अपनी एज काउंट करनी है and should not be more than 42 years. और S C, S T, O B C, physically handicap, minority community candidates या वुमेन कैंडिडेट्स जो हैं उनको 45 ईयर्स तक वो अप्लाई कर सकते हैं for this post doctoral fellowship that is P D F. जो कैंडिडेट है उसको किसी और जगह से फेलोशिप नहीं मिलनी चाहिए, जे आर एफ में भी है ये हम जानते हैं, और साथ ही साथ कोई और फुल टाइम या पार्ट टाइम जॉब नहीं करना कर करे वो, जैसे कि ये नहीं कि असिस्टेंट प्रोफेसर भी कर रहा है और यहाँ पे उसको पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप भी मिल रही है, this is not possible, right. आपको दोनों में से कोई एक चीज़ करनी है। अगर आपको आगे जा कर के अपना टीचिंग लाइन पे अपना करियर बनाना है तो आपको इस ये फेलोशिप नहीं मिलेगी, इसलिए फेलोशिप मिलेगी अगर आप टोटली जो है you know research वगैरह कर रहे हो या not involving yourself in part time और फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट एनीवेयर, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको बेसिक बता दिया क्राइटेरिया। इसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कौन कौन सी फेलोशिप्स अवेलेबल है, तो उसके लिए मैं आपको अपनी वेबसाइट पे ले चलता हूँ। मैंने रिसेंटली एक ब्लॉग डाला है, उसको देख लेते हैं कि कौन कौन सी जो है Post doctoral fellowships India में अवेलेबल हैं। तो there are seven top post doctoral fellowships in India, part time as well as full time. चलिए पता कौन कौन सी हैं वो देख लेते हैं। First is your S E R B national post doctoral fellowship. इसकी मैंने डिटेल कुछ कुछ यहाँ पे लिख दी है कि फेलोशिप पचपन हज़ार पर मंथ मिलेगी, एच आर पैंतीस हज़ार मिलेगा, थर्टी फाइव थाउजेंड और बाकी डिटेल्स और कौन कौन सी you know programme में आप कर सकते हो। अगर आपको ये फेलोशिप चाहिए S E R B national post doctoral fellowship, तो आपका जो प्रोग्राम है, मतलब आपकी जो you know area of research है वो chemical science, earth and atmospheric science, engineering science, life science, physical and mathematical science, ये सब होनी चाहिए। अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो आप visit click here to visit पे क्लिक करके जान सकते हैं। इसके बाद I C S S R post doctoral fellowship, ये हम पढ़ते रहते हैं अपनी you know paper one में। तो इनके डिसिप्लिन्स देख लीजिए, कॉमर्स, मैनेजमेंट, इकोनॉमिक्स, सोशियोलॉजी, इन सब डिसिप्लिन्स में आप अगर आगे जा कर के रिसर्च करना चाहते हो तो आपको ये फेलोशिप मिल जाएगी। और किस तरीके से मिलेगी, इनकी एडवर्टीजमेंट आती है, जैसे पीएचडी एडमिशन नोटिफिकेशंस आते हैं ना, एडवर्टीजमेंट आती हैं, वैसे इनके भी एडवर्टीजमेंट्स ही आते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद जैसे एडवर्टीजमेंट आते हैं तो आप क्या कर सकते हो, आप अप्लाई करोगे, अप्लाई करने के बाद वो शॉर्टलिस्ट करेंगे टॉप कैंडिडेट्स को। मैं बता देता हूँ प्रोसेस क्या होता है। टॉप कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट करते हैं, उसके बाद आगे जा करके जो है वो फिर you know interview वगैरह कंडक्ट कराते हैं और फिर आगे जा करके वो सेलेक्ट करते हैं। वैसे मैं आपको दिखा भी दूंगा कि क्या प्रोफॉर्मा होता है एक पर्टिकुलर लिंक पे क्लिक करके। अभी मैं बता देता हूँ आपको, इसका फेलोशिप अमाउंट जो है आई सी एस एस आर का ये है thirty one thousand per month and contingency grant आपको मिलेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर एनम। और ये ये एरियाज़ में आप कर सकते हो। इसके बाद है Fulbright Nehru post doctoral research fellowship, इसमें भी आप फील्ड्स दे सकते हो अपने हिसाब से और साथ ही साथ जो है एलिजिबिलिटी लिखी हुई है, उस जो भी एप्लीकेंट उनकी PhD होनी चाहिए या डीएम डिग्री होनी चाहिए पास्ट फोर इयर्स के अंदर से। मैंने बताया ना पाँच साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो कुछ कुछ उन्होंने you know fellowship to fellowship vary भी कर रहा है, पिछले चार साल uh, के अंदर अंदर उनकी PhD या डीएम डिग्री हो जानी चाहिए। और अमाउंट वगैरह क्या मिलेगा ये आप देख सकते हैं। इसके बाद है यूजीसी की है ये डीएस कोठारी फेलोशिप, ये यूजीसी प्रोवाइड करती है आपको और इनकी एज आपको थर्टी फाइव ईयर्स दी हुई है। वो मैंने स्टैंडर्ड बताई थी, पर कुछ कुछ ऐसी फेलोशिप्स हैं उनमें एलिजिबिलिटी अलग से स्पेसिफाइड भी है, ठीक है। तो आप उनके अकॉर्डिंगली भी आप चेक कर सकते हैं, लिंक आपको यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड फोर्टी टू, तो यहाँ पे इनका थर्टी फाइव है। कुछ कुछ का ज़्यादा भी हो सकता है, कुछ कुछ का कम भी हो सकता है, it depends upon fellowship to fellowship. तो अगर आपको डिटेल जानी तो क्लिक here to visit में आप जा सकते हैं। इसका अमाउंट देख लीजिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर आपको मिलेगा, first year forty three four hundred, second year forty five thousand और third year forty six five hundred आपको मिलेगा और कंटीजेंसी फंड आपको एक लाख रुपए पर एनम मिलेगी। चलिए इसके बारे में सर्च करते हैं। क्लिक here to visit मैंने किया और हमें यूजीसी की डीएस कोठारी फेलोशिप मिल जाएगी।
इसका प्रोसेस देख लेते हैं। इसका प्रोसेस मैंने आपको बताया कि एडवर्टीज़मेंट आ जाएगी यूजीसी की वेबसाइट पे और उसके बाद इलेक्ट्रॉनिकली सबमिट कर सकता है एप्लीकेंट। और जो है ना ये लिखा हुआ है यहाँ पे on the basis of grades received from the peer groups, और जिस तरीके से आपको ग्रेड्स, अ, यू नो आपको मिली होगी, जो भी मिली होगी उसके अकॉर्डिंगली वो शॉर्टलिस्ट करेंगे आपको। और सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो छः हफ्तों के अंदर अंदर आपका कंप्लीट हो जाएगा। अ, इंडिविजुअल एप्लीकेशन जब मिली है उसके छः हफ्तों के अंदर अंदर आपको पूरा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा। एंड इसके बाद, अ, international flavour, the these feature should also have international flavour, और इन सब के बारे में बताया हुआ है कि आप जो है एक तरीके से, अ, हर एक पार्ट ऑफ द वर्ल्ड के लिए ये फेलोशिप्स आपको मिल सकती है। और there could be up to 500 such awards every year, making it to about 1000 at its peak. मतलब अवार्ड्स वगैरह भी आपको यहाँ पे मिल सकते हैं। एलिजिबिलिटी मैंने बता दी, यहाँ पे भी एलिजिबिलिटी अलग से दी हुई है, हर एक, अ, यू नो लिंक पे आप उसको पढ़ सकते हैं। स्टाइपेंड भी लिखा हुआ है यहाँ पे अठारह हज़ार बाईस, अठारह हज़ार से बाईस हज़ार per month with annual increase of 1000 per month, एक एक हज़ार रुपये आपको इंक्रीज होगा। और इस तरीके से यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है ये आई हुई है, ठीक है। तो ये U G C dot A C dot in पे मैंने देखा था। और आप को अगर जानना है कि ये हमें कहाँ से मिलेगी तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं और फिर आप सर्च आउट कर सकते हैं कि कब कब जो है, अ, ये फेलोशिप्स की एडवर्टीज़मेंट निकलती हैं। इसके अलावा है I G I D R post doctoral fellowship, ये भी 70,000 पर मंथ देते हैं, मैक्सिमम ऑफ 2 इयर्स। और इनकी एज देखिए, इनकी एज 40 इयर्स लिखी हुई है यहाँ पे, मिनिमम 555 परसेंटेज होना चाहिए इनकी मास्टर्स डिग्री में। उसके बाद Raman post doctoral fellowship I I S C you know recognised जो, अ, इंस्टीट्यूशंस होते हैं या आई I S C जो होता है वो प्रोवाइड करती है रमन पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप। और डिपार्टमेंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, डिपार्टमेंट्स, अ, जो, जो जिनके अंदर आप रिसर्च कर सकते हो, एलिजिबिलिटी भी लिखी हुई है और अमाउंट भी लिखा हुआ है यहाँ पे कि 1 लाख रुपए आपको मंथली मिलेगा और research grant of 8 lakhs per year. They will give, they receive a research grant of 8 lakh per year and selected candidates will receive a consolidated monthly package of rupees 1 lakh. मतलब बहुत अच्छा अमाउंट मिलता है अगर आप आगे जा करके, अ, आई I S C के, अ, यू नो रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशंस में अगर आप यू नो अपनी आगे जाकर के रिसर्च करना चाहते हो तो आपको रमन पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप मिल सकती है। So this was the complete video. और ये क्विजेज जो मैं डेली डालता हूँ उसकी लिंक वगैरह दी हुई है, तो आप इसको, अ, यू नो अगर देना चाहते हो आप दे सकते हैं, आपकी नॉलेज और इनहेंस होगी। तो this was the complete video जिसमें मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको मैं बता सकूँ कि पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप क्या होता है और PhD के बाद भी सिर्फ there is no only single option that I have to you know pursue my career in teaching or lectureship, you can also pursue your career in this section, research and development section also, and you will get fellowship also, and there are top 7 fellowships that I have told you. ठीक है, so this was the complete video. I hope आपको कुछ नॉलेज मिली होगी इस वीडियो के माध्यम से। इसको शेयर करिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके वीडियोस। और आप जो लाइक्स एंड कमेंट्स करते रहते हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day ahead.